फ्रेंड्स, Finished Okay, gonna find my channel at the cooking house आज मैं टवा फ्राई एक बनाने वाली हूँ किसी को एक खाना पचान की बनाओगे, तो बार बार खाने का मन होगा बारैस के डिनों में घरम घरम टवा फ्राई एक बना के खाने का तो मचा ही Κुछ और है लेकिन आपको बनाना है तो मेरा ये पूरा वीडियो ज़रुर से रेखना पड़ेगा तो ही उसका आप मज़ा ले सकोगे सबसे पहले पांच एग लेते हैं पांचो एग को फुल फ्लेम पे अच्छी तरह के से बॉयल करेंगे बॉयल करते वग इधर हम सौल्ट एट करेंगे सौल्ट एट करने से हमारा ये बॉयल हो जाएगा फिर बाद में छिलने का बहुत ही एजी रह जाएगा ये रेशिपी के लिए एक्स पूरे बॉयल होने चाहिए तो ही इसका टेस्ट आपसम मिलेगा माशाले में पसब से पहले हाफ टीश्पून हल्डी पाउडर एट करती हूँ थ्री टीश्पून रेट चिली पाउडर वन टीश्पून जन्या जीरा पाउडर हाफ टेबल स्पून जीरा पाउडर हाफ टेबल स्पून ब्लेक पेबर पाउडर टेस्ट एकोडिंग सॉल्ट, थ्री टेबल स्पून ओईल, ओईल की क्वांटेरी थोड़ी हम इधर जाड़ा लेंगे, हाफ टेश्पून गरब मसाला, चौप हरा धनिया, सब इंग्रिडियंट्स ले लिया, अभी ये सब इंग्रिडियंट्स को अच्छे से मीक्स करूंगी, इसमें हम पानी बिल्कुल भी यूज नहीं करेंगे, थोड़ा सा ओईल कम लग रहा है, इसके लिए में थोड़ा ओईल एट करते हूं, डौ टेबलस्पुन ओईल मैंने और एट किया है, अभी हमारा पर्फेक्ट मसाला बनके रेडरी हो गया है, मसाला रेडि हो गया है तो इसमें बॉइल एक को कट करके उसका एक एक पार्ड मसाले से कवर कर लेते हैं, और मसाले से कवर होनी के बाद एग को टवे पर फ्राइ करेंगे आयन टवा लिया है, आयन टवे को मैंने अच्छे से गरम किया है अभी इसके उपर मैं आईल एपलाई करती हूँ आज आपको मेरी एर ऐसी पसंड आए तो लाइक कीजिए मेरी चैनल के सब्सक्राइब करना बिल्कुर न बूले और साथ में बेल आइक उन जरूर पेस कीजिएगा जिससे आपको मेरी नेक्स रेसीब का नॉटिफिक्सन मिलता रहे एग रखने से पहले गैस फ्लेम बिल्कुल फ्लो रखेंगे जिससे ऑईल के छीटे हमपे ना आए कि यह आंडा एक साइट से फ्राइब हो गया है तो इसको मैं फ्लेब कर लेते हूह हमारा यह ओईल अलग होना सुरू हो गया है मसाला हमारा अच्छे से पख गया है तो मैं एक एक करके सब अंडा निकाल लेती हूं और उसको सव कल लेती हूं यह रेसिपी डेक के मुँँ में पानी आ गया ना इसका स्पाइसी टेस्ट खाके वंचूरियन और कोई भी बाहर की स्पाइसी डिस भी खाना आप भूल जाओगे उतना बेहर डमेजिंग लगता है यह रेसिप पसंड आये तो लाइक एंड मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले और साथ में आपकी वैलिवाबल कॉमेंट जरू से कीजिएगा ठेंक्यो फो वाचिंग मा वीडियो ठेंक्यो